हेलो एवरीवन, नमस्कार। हिंदी कक्षा में आप सबका हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज की कक्षा में हम एक महान कवि के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। ठीक है बच्चों, ये कौन है? यह है कवि, जिन्हें हम दारा बेंद्रे कहते हैं। दारा बेंद्रे जी का पूरा नाम है श्री दत्तात्रेय रामचंद्र बेंद्रे। आपके पिताजी का नाम है रामचंद्र भट्ट और माताजी का नाम अम्बव्वा या अंबिका था। धारा बेंद्रे जी का जन्म कर्नाटक के धारवाड़ ज़िले में अठारह सौ तिरानवे में हुआ था। ये एक महान कवि बने। इन्हें बहुत सारे पुरस्कार भी मिले। आज का हमारा पाठ धारा बेंद्रे जी के बारे में है। आज का आज का पाठ का नाम है पाठ नौ, श्री दत्तात्रेय रामचंद्र बेंद्रे। आज के हमारे पाठ का नाम क्या है बच्चों? श्री दत्तात्रेय रामचंद्र बेंद्रे, जिन्हें हम शॉर्ट फॉर्म में दारा बेंद्रे जी कहते हैं। बच्चों, आज के पाठ में हम श्री दत्तात्रेय रामचंद्र बेंद्रे जी के जीवनी के बारे में जानेंगे। कन्नड़ भाषा के ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त द्वितीय साहित्यकार श्री दत्तात्रेय रामचंद्र बेंद्रे जी हैं। उनकी घरेलू भाषा मराठी थी। बेंद्रे जी कन्नड़ भाषा के प्रति समर्पित थे और आजीवन आजीवन उसकी अत्युत्तम सेवा करते रहे। जीवन भर संघर्षों एवं कठिनाइयों से जूझते हुए साहित्य साधना करते रहे। उनका जीवन और उनकी साहित्य साधना प्रशंसनीय एवं प्रेरणादायक है। आप सब दोबारा सुनिएगा बच्चों। कन्नड़ भाषा के ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त द्वितीय साहित्यकार श्री दत्तात्रेय रामचंद्र बेंद्रे जी हैं।
उनकी घरेलू भाषा मराठी थी। बेंद्रे जी कन्नड़ भाषा के प्रति समर्पित थे और आजीवन उसकी अत्युत्तम सेवा करते रहे। जीवन भर संघर्षों एवं कठिनाइयों से जूझते हुए साहित्य साधना करते रहे। उनका जीवन और उनकी साहित्य साधना प्रशंसनीय एवं प्रेरणादायक है। Dear children, the second literature who received the Jnanpith Award for Kannada language is Mr. Dattatreya Ramachandra Bendre. His home language was Marathi. Bendre ji was devoted to the Kannada language and continued to serve it for a lifetime. Struggling throughout his life, he continued to practice literature. His life and literature practice are admirable and inspiring. अगला पैराग्राफ बेंद्रे जी का जन्म सन 31 जनवरी सन अठारह तिरानवे को धारवाड़ के एक संस्कृत परिवार में हुआ। बच्चों, संख्याओं पर आप ध्यान दीजिएगा। यह है इकतीस, तीन और एक, इकतीस जनवरी सन एक आठ नौ तीन, अठारह सौ तिरानवे। कितना बच्चों? अठारह सौ तिरानवे। हम दोबारा बोले, बेंद्रे जी का जन्म 31 जनवरी सन अठारह सौ तिरानवे को धारवाड़ के एक संस्कृत परिवार में हुआ। बेंद्रे जी के पिताजी का नाम था रामचंद्र भट्ट और माता का नाम था अम्बव्वा या अंबिका। बचपन में ही पिता की मृत्यु के कारण बेंद्रे और उनके दो भाइयों का पालन पोषण उनकी नानी नानी का अर्थ होता है ग्रैंड माँ उनकी नानी के यहाँ हुआ। नानी जी भी गरीब थी। गरीब का अर्थ होता है पुअर। और खाना वाली मेस मेस का अर्थ होता है ना बच्चों, जहाँ पर खाना बनाया जाता है और बेचा जाता है। नानी माँ, बेंद्रे जी की नानी माँ क्या काम करती थी? मेस में खाना बनाकर बेचती थी।
खाना वाली मेस चलाकर परिवार चलाती थी। कौन बच्चों, खाना वाली मेस कौन चलाती थी? नानी माँ चलाती थी और सबका इसी तरीके से पालन पोषण करती थी। इसका अर्थ है बच्चों, बेंद्रे जी के बचपन में ही बेंद्रे जी के पिताजी की मृत्यु हो गई थी। इस कारण नानी माँ नानी माँ ने इन सब बच्चों को पाला और उस समय नानी माँ बहुत गरीब थी और वह खाना वाली मेस चलाकर परिवार को चलाती थी। बेंद्रे के मामा जी, मामा जी का अर्थ होता है मेटरनल अंकल। बेंद्रे के मामा जी पुणे में अच्छी नौकरी कर रहे थे। नौकरी का अर्थ होता है जॉब। उन्होंने बेंद्रे को पढ़ाने लिखाने की जिम्मेदारी उठाई। बच्चों, आप सब दोबारा सेकेंड पैराग्राफ पर ध्यान दीजिएगा। बेंद्रे जी का जन्म 31 जनवरी सन अठारह सौ तिरानवे को धारवाड़ के एक संस्कृत परिवार में हुआ। बेंद्रे जी के पिताजी का नाम था रामचंद्र भट्ट और माता का नाम था अम्बव्वा या अंबिका। बचपन में ही पिता की मृत्यु के कारण बेंद्रे और उनके दो भाइयों, भाइयों का अर्थ होता है सिबलिंग्स, दो भाइयों का पालन पोषण उनकी नानी के यहाँ हुआ। नानी जी भी गरीब थी और खाना वाली मेस चलाकर परिवार चलाती थी। बेंद्रे के मामा जी पुणे में अच्छी नौकरी कर रहे थे। उन्होंने बेंद्रे को पढ़ाने लिखाने की जिम्मेदारी उठाई। Dear children, Bendre ji was born on 31st January 1893 in a cultured family in Dharwad. Bendreji's father's name was Ramchandra Bhatt and mother's name was Ambavva or Ambika. Bendreji and his two siblings were raised with their grandmother due to death of their father in childhood. Grandma was also poor and ran a family in mess. Bendreji's maternal uncle was doing a good job in Pune. He, he took the responsibility of writing and teaching Bendre.
अगला पैराग्राफ, बेंद्रे जी की प्रारंभिक शिक्षा धारवाड़ में विक्टोरिया स्कूल में हुई। बेंद्रे जी की प्रारंभिक शिक्षा कहाँ पर हुई बच्चों? धारवाड़ के विक्टोरिया स्कूल में हुई। आप ध्यान दीजिएगा शब्दों पर। बेंद्रे जी की प्रारंभिक शिक्षा धारवाड़ में विक्टोरिया स्कूल में हुई। मैट्रिक के बाद, मैट्रिक का अर्थ होता है बच्चों एसएसएलसी। मैट्रिक के बाद पुणे के प्रसिद्ध फर्ग्यूसन कॉलेज से उन्होंने बीए किया। साथ ही अंग्रेजी, कन्नड़, मराठी, संस्कृत आदि में पांडित्य प्राप्त किया। फिर धारवाड़ लौटकर विक्टोरिया स्कूल में अध्यापक बन गए। वहाँ तीन साल तक काम करने के बाद उन्होंने नेशनल कॉलेज में काम किया। बच्चों, जहाँ बेंद्रे जी ने अपनी प्राथमिक शिक्षा को प्राप्त किया, उस पाठशाला का नाम था विक्टोरिया। वहाँ पर काम करने, वहाँ पर अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद बेंद्रे जी ने बीए किया। साथ में अंग्रेजी, कन्नड़, मराठी, संस्कृत आदि में पांडित्य भी प्राप्त किया। फिर धारवाड़ लौटकर विक्टोरिया स्कूल में जहाँ ने उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा की थी, वही पाठशाला में अध्यापक बनकर काम करने लगे। वहाँ तीन साल तक काम करने के बाद उन्होंने नेशनल कॉलेज में भी काम किया। जिस पाठशाला में बेंद्रे जी पढ़ रहे थे अपनी प्राथमिक शिक्षा, उसी पाठशाला में अध्यापक अध्यापक बनकर तीन साल तक काम करते रहे। उसके बाद नेशनल कॉलेज में काम किया। Dear children, after the matriculation of Bendreji's early education at Victoria School in Dharwad, also he got his BA, also received education in English, Kannada, Marathi, Sanskrit, etc. Then returned to Dharwad and became a teacher in Victoria School. After working there for three years, he worked in the National College.
अब आगे बच्चों, अगला पैराग्राफ है। बेंद्रे जी का विवाह सन 1919 में रंगूबाई से हुआ। किससे हुआ बच्चों? रंगूबाई से हुआ 1919 में, जिनका नाम पारिवारिक परंपरा के अनुसार बदलकर लक्ष्मीबाई रखा गया। रंगूबाई जी का नाम पारिवारिक के परंपरा के अनुसार लक्ष्मीबाई रखा गया। यद्यपि वे प्राथमिक शिक्षा तक ही पढ़ी लिखी थी। बेंद्रे जी की काव्य साधना के लिए प्रेरक बनी। बेंद्रे जी उनसे सादर प्रेम करते थे। Dear children, Bendre ji was married to Rangubai in 1919, who was renamed Lakshmi Bai according to family tradition. Once again, children, Bendre ji was married to Rangubai in 1919, who was renamed Lakshmi Bai according to family tradition. Were educated only till primary education. Bendre ji loved her very much. फिर एक के बाद एक करके माताजी और एक भाई की मृत्यु का शोक उन्हें सहना पड़ा। Dear children, Bendre ji loved her wife very much, becoming an inspiration for Bendre's poetry practice. Then, after this, he had to bear the grief of death of mother and his brother. अपने छह पुत्रों में से चार की मृत्यु भी उन्हें अपने जीवन काल में देखना पड़ा। Dear children, he also had to witness the death of four of his six sons during his lifetime. उनमें एक तो भरी जवानी में गुजर गया और दो एक हफ्ते में एक हफ्ते के अंतराल में चल बसे। बड़े धैर्य के साथ इन सबको बेंद्रे जी ने झेल लिया। बेंद्रे जी का जीवन कठिनाइयों या दुखों से दबने वाला नहीं था।
He passed away in his youth and the two passed away in a span of one week. With practice, Bendreji took all these things. Bendreji's life was not going to be tainted with difficulties or sorrows. दोबारा सुनिए बच्चों, बेंद्रे जी का विवाह सन 1919 में रंगूबाई से हुआ, जिनका नाम पारिवारिक परंपरा के अनुसार बदलकर लक्ष्मीबाई रखा गया। यद्यपि वे प्राथमिक शिक्षा तक ही पढ़ी लिखी थी। बेंद्रे जी की काव्य साधना के लिए प्रेरक बनी। बेंद्रे जी उनसे सादर प्रेम करते थे। फिर एक के बाद एक करके माताजी और एक भाई की मृत्यु का शोक उन्हें सहना पड़ा। अपने छह पुत्रों में से चार की मृत्यु भी उन्हें अपने जीवन काल में देखना पड़ा। बेंद्रे जी के कितने पुत्र थे बच्चे? छह बच्चे थे। कितने पुत्र थे बच्चों? छह पुत्र थे। किसके? बेंद्रे जी के। उनमें एक तो भरी जवानी में गुजर गया। गुजर का अर्थ होता है डेथ बच्चों। और दो एक हफ्ते के, हफ्ते का अर्थ होता है वीक, एक हफ्ते के अंतराल में चल बसे। बड़े धैर्य के साथ इन सबको बेंद्रे जी ने झेल लिया। बेंद्रे जी का जीवन कठिनाइयों या दुखों से दबने वाला नहीं था। Dear children, Bendre ji was married to Rangubai in 1919, who was renamed Lakshmi Bai according to family tradition, were educated only till primary education. Bendre ji loved her very much, becoming an inspiration for Bendre's poetry practice. Then, after this, he had to bear the grief of death of mother and his brother. He also had to witness the death of four of his six sons during his lifetime. He passed away in his youth and the two passed away in a span of one week. With patience, Bendreji took all these things. Bendreji's life was not going to be tainted with difficulties or sorrow.
अब अगला पैराग्राफ। पारिवारिक कठिनाइयों के बावजूद गांधी जी से प्रभावित होकर उन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया और जेल भी गए। Inspired by Gandhi ji, despite family difficulties, he participated in the freedom struggle and also went to jail. उनकी नौकरी छूट गई। He lost his job. बेरोजगारी में ही किसी तरह उन्होंने एमए किया। कुछ समय तक जीवन मासिक पत्रिका के संपादक रहे। He missed his job. Somehow he did his MA in unemployment. Jeevan was editor of the monthly magazine for some time. सन 1944, कितना बच्चों? 1944 में सोलापुर के डीएवी कॉलेज में कन्नड़ भाषा के प्राध्यापक बने। Dear children, then in 1944 he became a Kannada professor at DAV College, Solapur. Then their economic difficulties were overcome. उसके बाद सन 1944 में सोलापुर के डीएवी कॉलेज में कन्नड़ भाषा के प्राध्यापक बने। तब जाकर उनकी आर्थिक कठिनाइयाँ दूर हुई। Once again children, inspired by Gandhiji, despite family difficulties, he participated in the freedom struggle and also went to jail. He missed his job. Somehow he did his MA in unemployment. Jeevan was editor of the monthly magazine for some time. Then in 1944, he became a Kannada professor at DAV College, Solapur. Then their economic difficulties were overcome.
सन 1965 में अवकाश प्राप्त करने के बाद उन्होंने धारवाड़ आकाशवाणी केंद्र में साहित्य सलाहकार सलाहकार का अर्थ होता है एडवाइजर, सलाहकार के रूप में काम किया। 26 अक्टूबर 1981 1981 ईस्वी को बेंद्रे जी का देहांत हुआ। बेंद्रे जी का देहांत कब हुआ बच्चों? 26 अक्टूबर 1981 ईस्वी में बेंद्रे जी का देहांत हुआ। After his retirement in 1965, he worked as a literature advisor at the Dharwad All India Radio Center. Bendre ji died on 26th October 1981. अब आगे ಗೆಳೆಯರು ಗೆಳೆಯರ ಗುಂಪು क्या है बच्चों ये? ಗೆಳೆಯರ गुंपु के माध्यम से कन्नड़ साहित्य को प्रोत्साहन दे, देते हुए बेंद्रे जी स्वयं भी काव्य साधना में लगे रहे। दोबारा सुनिए बच्चों, ಗೆಳೆಯರ गुंपु के माध्यम से कन्नड़ साहित्य को प्रोत्साहन देते हुए बेंद्रे जी स्वयं भी काव्य साधना में लगे रहे। उन्होंने कई काव्य संग्रह, नाटक, एकांकियां और आलोचनात्मक कृतियां लिखी और कई अनुवाद भी किए। उन्होंने मराठी और अंग्रेजी में भी साहित्य सृजन किया है। उनकी रचनाओं में कोगिले कोगिले, ಎಂದು ಬಂದೆ ನೀ और तुत्तूरी प्रमुख है। आप दोबारा सुनिएगा बच्चों, ಗೆಳೆಯರ गुंपु के माध्यम से कन्नड़ साहित्य को प्रोत्साहन देते हुए बेंद्रे जी स्वयं भी काव्य साधना में लगे रहे। उन्होंने कई काव्य संग्रह, नाटक, एकांकियां और आलोचनात्मक कृतियां लिखी और कई अनुवाद भी किए। उन्होंने मराठी और अंग्रेजी में भी साहित्य सृजन किया है। उनकी रचनाओं में कोगिले कोगिले, ಎಂದು ಬಂದೆ ನೀ और तुत्तूरी प्रमुख है।
Dear children, while promoting Kannada literature through the Geleyara Gumpu, Bendre himself continued to practice poetry. He did this work of many poetic collections and wrote the works and also did many translations. He has also created literature in Marathi and English. Kogile Kogile, Endu Bandeni and Tutturi are prominent among his compositions. अगला पैराग्राफ अगला पैराग्राफ बेंद्रे जी बहुत ही लोकप्रिय कवि थे। उन्हें अनेक सम्मान भी प्राप्त हुए। Bendre ji was very popular poet. He also received many honours. सन 1943 में संपन्न सत्ताईसवें कन्नड़ साहित्य सम्मेलन में उन्हें अध्यक्ष पद से अलंकृत किया गया। At the Kannada Sahitya Sammelan held in 27th in 1943, he was awarded the post of president. Once again, dear children, Bendreji was a very popular poet. He also received many honors. At the Kannada Sahitya Sammelan held in 27th, 1943, he was awarded the post of president. सन 1968 में सन 1968 में उनके अरलू मरलू कविता संग्रह के लिए केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। In 1968, he received the Central Sahitya Akademi Award for Aralu Maralu Poetry Collection. सन 1968 में भारत सरकार द्वारा पद्मश्री, सन उन्नीस सौ उनहत्तर में केंद्रीय साहित्य अकादमी की फेलोशिप, सन 1973 में उनके नाकुतंती कविता संकलन के लिए उन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
In 1968, he was awarded the Jnanpith Award by the Government of India in 1973 for his fellowship of the Central Sahitya Akademi in 1969 for compiling his Nakutanti poem. प्यारे बच्चों, इस पैराग्राफ को दोबारा सुनिएगा। बेंद्रे जी बहुत ही लोकप्रिय कवि थे। उन्हें अनेक सम्मान भी प्राप्त हुए। सन 1943 में संपन्न सताईसवें कन्नड़ साहित्य सम्मेलन में उन्हें अध्यक्ष पद से अलंकृत किया गया। सन 1968 में उनके अरलू मरलू कविता संग्रह के लिए केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। सन 1968 में भारत सरकार द्वारा पद्मश्री, सन उन्नीस सौ उनहत्तर में केंद्रीय साहित्य अकादमी की फेलोशिप, सन 1973 में उनके नाकुतंती कविता संकलन के लिए उन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। Dear children, Bendre ji was a very popular poet. He also received many honors at the Kannada Sahitya Sammelan held in 27 1943. He was awarded the post of President. In 1968, he received the Central Sahitya Akademi Award for Aralu Maralu Poetry Collection. In 1968, he was awarded the Jnanpith Award by the Government of India in 1973 for his fellowship of Central Sahitya Akademi in 1969 for compiling his Nakutanti poem. प्यारे बच्चों, ये था हमारा आज का पाठ श्री दत्तात्रेय रामचंद्र बेंद्रे। आशा करती हूँ आप सबको पाठ अच्छा लगा होगा। आप भी पाठ को पढ़िए और समझिए। प्यारे बच्चों, आज की हमारी कक्षा यहीं पे समाप्त होती है। हम अगली कक्षा में फिर से मिलेंगे एक नए पाठ के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।